Hello everyone, आपका स्वागत है youtube saheli channel में। फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाएं जो कंसीव करने के लिए प्रयास कर रही हैं, प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, माँ बनना चाहती हैं, लेकिन हो नहीं पा रहा। उन महिलाओं में तीस परसेंट जो महिलाएं होती हैं, तीस प्रतिशत महिलाओं को प्रेग्नेंट ना होने का रीजन होता है फैलोपियन ट्यूब में ब्लॉकेज। एक ट्यूब में ब्लॉकेज या दो में ब्लॉकेज, किसी में भी हो सकता है। तीस परसेंट को फैलोपियन ट्यूब से रिलेटेड इश्यूज होते हैं। तो जाहिर सी बात है कि ये विषय बहुत ज़रूरी हो जाता है जानना, समझना और जो और भी महिलाएं तैयारी कर रही हैं उनको भी बताना। तो वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि आज पूरा डिटेल में बात करने वाली हूँ कि कारण क्या होता है फैलोपियन ट्यूब में ब्लॉकेज का। कहीं हम ही तो कुछ ऐसा कुछ नहीं कर रहे जिस वजह से, हमारी मिस्टेक्स की वजह से ऐसा हो रहा है हमारे साथ में। उसके सिम्टम क्या है, पहचानिएगा कैसे आप उस चीज को, और आप खुद से उसका इलाज कैसे कीजिएगा। क्योंकि अंग्रेजी जो दवाएं होती हैं, बहुत सारी ट्रीटमेंट थेरेपीज होती हैं, वो सर्फिशियली कार्य करती हैं, दबाती हैं सिम्टम को, हमेशा के लिए उसका इलाज नहीं करती हैं। ओके, तो जो इलाज आप अपना खुद से कर सकते हैं, जो मैं यहाँ वीडियोस में बताती हूँ, अनुभव से आए हुए हैं, प्रैक्टिकल हैं, ईजी हैं, होममेड है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए जानते हैं कि फैलोपियन ट्यूब में ब्लॉकेज को आप पहचानेंगे कैसे, लक्षण क्या होते हैं कि फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक है, कैसे पता लगाइएगा आप। फ्रेंड्स, फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक होने की कंडीशन में आपके पीरियड इरेगुलर हो सकते हैं, जो कि मोस्ट कॉमन सिम्टम है। दूसरी बात कि आपको लोअर एब्डोमेन में बराबर पेन रहेगा, उसको आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे पीरियड से, ओव्यूलेशन से, बिफोर प्रेगनेंसी के सिम्टम से, आ, आपको अक्सर वो पेन हुआ करेगा। इसके अलावा अनयूजुअल वजाइनल डिस्चार्ज, आपको बराबर वजाइनल डिस्चार्ज बना रहेगा, आप उसको क्लियर नहीं अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि क्यों है। हालांकि वजाइनल डिस्चार्ज पे मैंने कई वीडियोस बनाए हैं, क्योंकि वजाइनल डिस्चार्ज बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। कैसे वजाइनल डिस्चार्ज हमारे रिप्रोडक्टिव हेल्थ का साइन है कि हमारे रिप्रोडक्टिव हेल्थ कैसी, ओव्यूलेशन होगा तो उसका डिस्चार्ज अलग होता है। बिफोर प्रेगनेंसी बिना सिम्टम के वजाइनल डिस्चार्ज से भी आप जान सकते हैं अपनी प्रेगनेंसी को। इस पे भी मैंने वीडियो बनाया है, उसे भी आप देखिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आपको बहुत नई बात जानने को मिलेगी। होप आपको अच्छा लगेगा। लेकिन अगर ट्यूब ब्लॉक है तो उस समय अनयूजुअल, बिना टाइम का ऐसा कुछ आप आइडेंटिफाई नहीं करेंगे बॉडी का कोई साइन सिम्टम, और आपको डिस्चार्ज आएगा अनयूजुअल, तो ये भी एक लक्षण है कि आपकी ट्यूब ब्लॉक हो सकती है। पेनफुल इंटरकोर्स, कुछ केसेस पे ये भी देखा गया कि इंटरकोर्स के दौरान आपको पेन रह सकता है। तो ये कुछ मोटे मोटे सिम्टम्स है, खास सिम्टम्स थे। अब हम जानेंगे कि फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक क्यों होती है, कारण क्या होता है फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक होने का। तो सबसे पहला कारण है पेल्विक इंफ्लामेटरी डिजीज, या sexually transmitted disease, S T D या फिर पी I D. अगर ऐसा आपको बार बार हुआ है पास्ट में तो आपकी ट्यूब तक प्रॉब्लम होने का चांसेस होता है। किसी भी तरह की endometriosis, fibroid, septum, scar, infection, previous ectopic pregnancy या फिर आपका अपेंडिक्स में रप्चर, प्रीवियस सर्जरी, ये सारे रीजन बनते हैं आपके ट्यूब को डिस्टर्ब करने के लिए। मिसकैरेज के बाद का इन्फेक्शन, अगर मिसकैरेज के बाद आपने बराबर फॉलोअप नहीं लिया और आपको इन्फेक्शन बना रहा लंबे समय तक, कुछ समय तक, तो हो सकता है कि आपकी ट्यूब्स में भी प्रॉब्लम हो जाए, उनमें भी ब्लॉकेज की प्रॉब्लम आ जाए, क्योंकि वहां तक इन्फेक्शन पहुंचेगा, इन्फ्लामेशन होगा, तो ब्लॉकेज के चांसेस बन जाते हैं। ये तो थे मॉडरेट केसेस, ओके। लेकिन कुछ अक्यूट केसेस होते हैं जिनमें कि बहुत ज़्यादा एग्रीवेट हो जाती है ये प्रॉब्लम। उस कंडीशन में फीवर भी हो सकता है और हाई फीवर के साथ आपको नोजिया और सेवर पेन भी हो सकता है। तो ये एक्यूट केसेस थे फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज के रीजंस के, ओके। अब हम जानेंगे कि हमारी ट्यूब ब्लॉक है, इसके लिए हमें कौन सा टेस्ट कराना चाहिए, हमको कैसे पता चलता है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए S H S G test होता है, शायद वो ढाई हजार दो ढाई हजार के आसपास का होता है। उसमें डाई इंजेक्ट की जाती है बॉडी में, क्योंकि आपका जो पाइप, पानी का पाइप यूज करते होंगे गार्डन में या सप्लाई को कनेक्ट करने के लिए, बिल्कुल हॉलो होती है अंदर से, खोखली होती है ट्यूब्स, ओके, ताकि एग आ सके ओवरी से यूट्रस तक। तो डाई अगर पास कर जाता है तो हमें पता चल जाता है कि ट्यूब में ब्लॉकेज नहीं है, तो डाई से डिटेक्ट किया जाता है, पूरा एक मेथड है ये, तो एच एस जी बोलते हैं इसको। अब ये टेस्ट करवाने से आपको अपनी फैलोपियन ट्यूब की स्टेटस पता चल जाती है, ओके। तो फ्रेंड्स, अब जानेंगे कि हम हमें पता लगता है कि सपोज हमारी एक ट्यूब या फिर दोनों ट्यूब ब्लॉक है और प्रेग्नेंट होने में प्रॉब्लम आ रही है। अगर एक ही ट्यूब ब्लॉक है, एक खुली है, एक ठीक है, हेल्दी है, बराबर है, तो फिर भी चीज़ें आसान हो जाती हैं, ठीक हो सकती हैं। लेकिन दो हो तो थोड़ी सी प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है, उसको भी ठीक किया जा सकता है। ऐसे तरीके हैं, ऐसा अगर आपका डेडिकेशन आपका डेडिकेशन बहुत मायने रखता है इस चीज़ में कि कोई भी तरीका जो आप फॉलो कर रहे हैं, कोई भी टिप्स आप फॉलो कर रहे हैं, आप कितने डेडिकेशन से फॉलो कर रहे हैं, कितने समय तक फॉलो कर रहे हैं, तो उसका वैसे इफेक्ट आता है। तो मैं कुछ तरीके बताऊंगी कि किस तरह से आप अपनी ट्यूब्स को हेल्दी रख सकते हैं, अगर ब्लॉकेज है तो उसको ठीक कर सकते हैं। हालांकि कई डॉक्टर्स अगर दोनों ब्लॉक हो तो सर्जरी रिकमेंड करते, बट यहाँ हम खाली घरेलू उपचारों की बात करेंगे जो हम खुद से कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज है एंटीऑक्सीडेंट रिच डाइट। जो भी एंटीऑक्सीडेंट फूड होते हैं, अदरक, दालचीनी, हल्दी, लहसुन, Vitamin C containing food जितने हैं, तो ये सब एंटीऑक्सीडेंट रिच होते हैं। अगर आप अपने खान पान में इनकी मात्रा को बढ़ा दें तो आपको बहुत अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स मिलने लग जाएंगे और एंटीऑक्सीडेंट का बहुत ज़्यादा रोल होता है ट्यूब्स को ठीक करने में। तो डाइट भी काम करती है और बाहर से जब हम जब अपनी बॉडी के लिए कुछ एक्सरसाइज करते हैं या कुछ सिकाई करते हैं तो दोनों तरह से अंदर से बाहर से काम होके वो चीज़ पूरी तरह से ठीक हो जाती है। तो डाइट आपको एंटीऑक्सीडेंट रिच लेनी है, वजन पे कंट्रोल रखना है। कई केसेस में देखा गया है कि ज़्यादा वजन जो है आपका वो भी फैक्टर होता है फैलोपियन ट्यूब में ब्लॉकेज का, तो अपना वजन सामान्य रखें। और महिलाओं को स्पेशली पेट पे बहुत ज़्यादा चर्बी, कमर और पेट पे बहुत ज़्यादा चर्बी होती है, तो वजन कम करने से रिगार्डिंग मेरा एक वीडियो है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और उसे भी देखें कि वजन बहुत आसानी से आप कैसे कम कर सकते हैं। एप्पल सिडर विनेगर का भी बहुत रोल है वजन कम करने में, तो एप्पल सिडर विनेगर पे एक्सक्लूसिव वीडियो है मेरा, उसे भी आप देखिए, आपको बहुत मदद मिलेगी। तो वजन को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है, हमारी ट्यूब्स को हमको हेल्दी रखना है तो हार्मोन्स को ठीक रखना है। तो फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज में योगासन का बहुत ही रोल है, क्योंकि योगासन इस पे बहुत डायरेक्टली अटैक करते हैं जो ब्लॉकेज है उस पे और उसको खोल देते हैं। तो अगर आप कपालभाति और अनुलोम विलोम, ये दो प्राणायाम मैजिकल इफेक्ट देते हैं, ट्रूली मैजिकल इफेक्ट देते हैं। अगर ट्यूब्स ब्लॉक हैं तो माइनर मेजर जिस भी कंडीशन में है इसकी इंटेंसिटी बढ़ानी पड़ेगी अगर प्रॉब्लम ज्यादा है तो। बाकी अगर आप कपालभाति और अनुलोम विलोम अपनी सुविधा से जितना अच्छे से आप कर सकते हैं, मैंने पहले का डेडिकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी टिप्स को फॉलो करने में, तो योगासन आप करेंगी तो तो इसमें बहुत जल्दी रिकवरी होती है। इसके साथ ही वजाइनल स्टीमिंग भी एक मेथड है जिसको किया जा सकता है। इसके अलावा घर पे आप कैस्टर ऑयल का यूज कर सकते हैं और फर्टिलिटी मसाज कर सकते हैं। कैस्टर ऑयल हालांकि जानते ही होंगे कि गर्म होता है तासीर में, ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल से आप फर्टिलिटी मसाज कर सकते हैं अपने लोअर एब्डोमेन की। बहुत अच्छा इफेक्ट आता है, लोगों ने बहुत ज्यादा रिकमेंड किया है इस चीज को जिनके साथ भी समस्या हुई है। तो कैस्टर ऑयल से या ऑलिव ऑयल से आप अपने लोअर एब्डोमेन की मसाज कर सकते हैं। इस विषय पर फर्टिलिटी मसाज पे आपको सही तरीके से कैसे करना चाहिए इस पे मैं आगे जरूर कोई वीडियो बनाऊंगी। तो फर्टिलिटी मसाज का बहुत ज्यादा रोल है, योगासन का बहुत रोल है और एंटीऑक्सीडेंट रिच डाइट का बहुत ज्यादा रोल है। अगर आप चाहें और आपको अगर लगता है कि मुझे मेडिसिन भी लेनी चाहिए तो इसके लिए एक ट्यूब अगर ब्लॉक है और दूसरी हेल्दी है, ठीक है, एकदम ऑल राइट है, तो ओव्यूलेशन को ट्रिगर करने के लिए कुछ फर्टिलिटी ड्रग्स दी जाती हैं। लेकिन मेरे ख्याल से जो आप ड्रग्स लेंगे उससे कहीं ज्यादा अच्छा, क्योंकि ड्रग्स का साइड इफेक्ट भी होता है, माइंड it seriously, drugs का साइड इफेक्ट भी होता है, लेकिन अदरक दालचीनी, इन चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो मैजिकल इफेक्ट होगा। और बराबर योगासन करें, खान पान अच्छा रखें, वजन घटा लें, तो आपकी ट्यूब्स बहुत ही जल्दी हेल्दी हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स, ट्यूब्स के बारे में जो कुछ भी जरूरी था वो मैंने आपको बताया। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये वीडियो ज़रूरतमंद तक शेयर करें। जल्दी मिलूंगी एक नए विषय के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye.